किसी को कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकता है।
मैम मैम ऑफलाइन क्लास तो स्टार्ट हो गई है, लेकिन जो बच्चे स्कूल नहीं आ पा रहे हैं उनकी पढ़ाई कैसे होगी? राहुल के पापा ने तो साफ मना कर दिया स्कूल आने से।
अरे तुम उसकी टेंशन मत लो, वो अभी भी Teachmint ऐप के द्वारा हमारे साथ लाइव है। शहर शहर गांव गांव अब टीचर्स ले रहे हाइब्रिड क्लास Teachmint के यूनिक फीचर्स के साथ।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आप सभी का जोरदार स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, फाइनल कट ऑफ के साथ आप सभी के सामने हूं और यहां पर केवल एक कट ऑफ की बात नहीं होगी, कई कट ऑफ की बात होगी। फर्स्ट लिस्ट की बात होगी, सेकंड लिस्ट की बात होगी, जितनी पोस्टें हैं उन सब की बात करेंगे और बाकी जो नॉन टाइपिंग पोस्ट है उसमें क्या कट ऑफ रह सकती है उसकी बात करेंगे, सभी बातें होंगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक बात बताता हूँ कि वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, क्योंकि देखिए एग्ज़ाम सारे हो चुके हैं, साल का आप कोई भी एग्ज़ाम नहीं बचा है, टाइम आपके पास है, थोड़ी देर देख लो, अच्छे से देखो। स्किप करोगे तो आपका बहुत कुछ छूट जाएगा और समझ में नहीं आएगा। कट ऑफ आप देख लेना, आगे जाके कट ऑफ के बारे में पूरा बताएगा, बीच बीच में कट ऑफ बताते रहूँगा अलग अलग चीज़ों की। और जो हमने पहले बात करी थी सारी पोस्टों पर बात करते हैं, ठीक है। और जो भी साथी पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं या पीसीएस का एग्ज़ाम वो देने वाले हैं या भविष्य में देंगे, उनके लिए वीडियो एक बनाया है दोस्तों, आप लोग देखिएगा। इस वीडियो के एंड में उसका लिंक आ जाएगा, तो आप ज़रूर देखिएगा, बहुत फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो 746 पोस्ट के लिए भर्ती निकली थी दोस्तों। सीधे से देखते हैं कौन कौन से विभाग हैं। जब आप चूज़ करोगे टाइपिंग में तो किसको आपको सेलेक्ट करना है, फर्स्ट सेकंड थर्ड प्रेफरेंस किसको देनी है, ठीक है। और वहीं पे बात कर लेंगे कि उनमें क्या ग्रेड पे है, क्या उनमें जॉब करना कैसा है। तो पहला विभाग खोल रहा हूँ मैं आपके सामने, जिसको आपको प्रेफरेंस में पहले नंबर पर रखना है। तो पहला नंबर किसका आता है? पहला नंबर आता है ये, ठीक है, टेलीफोन ऑपरेटर। ये जो टेलीफोन ऑपरेटर है ना, ये देख लो ये किस कहाँ काम कर रहा है, ये राज्यपाल सचिवालय में कर रहा है, सबसे बढ़िया पोस्ट है इनमें। और ये ग्रेड पे देख लो क्या है इसका, 2800 ग्रेड पे है, 29,200 से 92,300, लेवल 5 है। तो ये नाम इस पे, नाम पे मत जाओ, ये बहुत बढ़िया पोस्ट है। इसमें जो अगला प्रमोशन होता है बहुत तगड़ा प्रमोशन होता है। तो सबसे पहले नंबर पर आपको इसी को रखना है दोस्तों। और जो मेरिट जाएगी ना, सबसे हाई मेरिट जाएगी वो इसी विभाग की जाएगी। अब ये समझ के चलो जो इसकी मेरिट होगी ना करीबन करीबन, तो समझ लो 75 प्लस या 74 या 75 प्लस इसी की होगी, ठीक है। दूसरे नंबर पे आपको जिसे रखना है ना, तो वो ये पद है, ठीक है। ये क्रम संख्या 4 पे है, अमीन का पद है, बहुत बढ़िया पद है। आपको पता है कि इसकी अगर आप कमाई की बात करो या जो भी कहो तो ये बहुत बढ़िया पद है, ठीक है दोस्तों। तो ये बाकी देखो कितने में आता है, ये भी 2000 ग्रेड पे में आता है। और 2000 ग्रेड पे में क्लर्क वाले भी 2000 में आ रहे हैं, लेकिन ये अगर उनको चुनना है तो उनके बीच में ये बहुत अच्छी आपकी पसंद हो सकती है। इसको प्रेफरेंस में मेरे हिसाब से तो दूसरे नंबर पर रखना बहुत बढ़िया पद है। तीसरी पसंद ये होनी चाहिए जो कर संग्रह करता है, ठीक है, 144 पद हैं इसमें, तो तीसरी पसंद ये होगी कर संग्रह करता है। इसमें बहुत पोस्टें हैं दोस्तों। आय को देखें हम तो यहाँ पे जा रही है इसकी बहुत आ, कई विभागों में है इसकी।
तो यहाँ पे हम देखते हैं कि इसके कुल जो पद हैं ना, ये हैं 149 पद हैं इसमें, और ये भी 2000 ग्रेड पे है, लेवल तीन में है, 2000 ग्रेड पे है। आप जितना भी होगा ना क्लर्क को जितना भी है बाद में रखिएगा, जितने पहले नॉन टाइपिंग वाले हैं उनको रखिएगा। तो इसकी भी मेरिट वही समझ लो 72 के करीबन में इसकी जाएगी, इसकी और नीचे गिरेगी जहाँ तक इसकी 70 तक जाएगी, ठीक है। बाकी चौथे नंबर की बात करें तो क्लर्क की जो दो अलग अलग उसके लिए पोस्टें हैं, तो उसमें से आप किसी को भी क्रम संख्या एक वाले को या क्रम संख्या दो वाले को रख सकते हैं। आ, देखो एक में चार सौ इकतीस जो पोस्टें हैं टोटल, इसमें बहुत से विभाग हैं, ये देख लो अड़तालीस विभाग हैं यहाँ पे, अलग अलग विभागों के लिए है। और यहाँ पे देखो ये जो कुछ अट्ठाईस सौ की भी है क्रम संख्या एक में, जो uttrakhand अधीनस्थ जो हमारा एग्ज़ाम करा रहा है, वहीं अगर आप लग जाओगे तो और भी बल्ले बल्ले है। फिर हमारी भी मदद करना, बाकी सभी लोगों की मदद करना, जो वहाँ पे लग जाएगा तो उसकी देख लो वहाँ पे अट्ठाईस सौ ग्रेड पे मिलता है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है अट्ठाईस सौ ग्रेड पे है, लेवल पाँच है। बाकी इसके बाद हम बात करें तो अगला जो है वो अगला वही कनिष्ठ सहायक का है, ये वाला। तो आप इसको कर लो या फिर उसको कर लो, किसी को भी आप रख सकते हो, बात एक ही है। और इसमें देख लो, इसमें जो इक्कीस हज़ार सात सौ से उनसत्तर हज़ार एक सौ है, तो लेवल तीन का है जो दूसरा क्लर्क वाला है, इसको आप इन दोनों को आप रख सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं अगले की। अगला यहाँ पर देखें जिसको आपको रखना चाहिए कम से कम छठे नंबर पे, तो वो स्वागती वाला है, ठीक है दोस्तों। ये स्वागती वाला है क्योंकि ये भी क्या है, ये भी लेवल तीन में है, दो हज़ार ग्रेड पे है, पोस्टें कम हैं, तीन पोस्टें हैं टोटल इसमें, तो इसको आप रख सकते हैं, छठे नंबर पर रख सकते हैं, क्योंकि बाकी अगर उनमें नहीं हुआ किसी का तो इसमें हो जाए, तो इसे छठे नंबर पे आप रख सकते हैं, क्योंकि लास्ट जो है 2000 ग्रेड पे में वो यही पोस्ट है। इसके बाद जो है वो 1900 ग्रेड पे वाली हैं, तो अब हम उन पे बात करेंगे दोस्तों। तो जो सातवें नंबर पे आप जिसे रख सकते हैं वो है सर्वे लेखपाल। ये सर्वे लेखपाल की इसमें देखो आप टोटल पोस्टें कितनी हैं, इसमें छप्पन पोस्टें टोटल हैं। और क्या इसमें टाइपिंग मांगी है? नहीं मांगी है, इसमें कोई टाइपिंग नहीं मांगी है दोस्तों। ये 1903 ग्रेड पे की है दोस्तों। कहने को ये पोस्ट छोटी दिखाई दे रही है, लेकिन इसका बहुत बढ़िया काम है, अच्छी पोस्ट है, इसमें आप जा सकते हैं। अगर आपको नीचे की पोस्टें मिल रही हों तो ये बहुत बढ़िया पोस्ट है। और जाहिर सी बात है कि इसकी जो मेरिट है वो बहुत नीचे रहेगी, तो मान के चलो अगर आपके समझ लो बासठ नंबर भी आ रहे हैं ना, तो इसमें करीबन करीबन आपका हो जाएगा। अगली जो पोस्ट है दोस्तों ये पेशकार की पोस्ट है। पोस्ट बहुत बढ़िया है, चाहे इसमें ग्रेड पे कम है लेकिन पोस्ट बढ़िया है, ठीक है। ये भी 1903 ग्रेड पे की है और ये उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ इसका जो लेवल है और लेवल टू है इसका दोस्तों। तो ये बढ़िया पोस्ट है, इसको आप रख सकते हैं। बाद में आठवें नंबर पे इसे रख सकते हैं, इसकी मेरिट भी बहुत नीचे रहेगी। अब हम देखते हैं अगली पोस्ट कौन सी है हमारी। तो अगली पोस्ट की बात करें दोस्तों तो नौवें नंबर पे आप ये दसवें नंबर की पोस्ट को रख सकते हैं, ठीक है। इसमें कितनी सीटें हैं देखो, आठ सीटें इसमें हैं, लेवल टू में है ये, 1903 ग्रेड पे की है ये भी, ठीक है। और पोस्ट बढ़िया है ये भी, अगर आपके नीचे आते हैं तो बहुत नीचे में भी इसमें मान लो साठ या उससे नीचे इसमें आपका आराम से हो जाएगा।
तो अब बात करते हैं अपनी अगली पोस्ट की दोस्तों। तो जो अंतिम पद है और जो अंतिम वरीयता में मेरे हिसाब से रखा जाना चाहिए वो करीबन करीबन रिकॉर्ड कीपर वाला है। पद भी इसमें केवल एक ही है दोस्तों, और ये वही 1903 ग्रेड पे का है, 2000 से कम का है, क्लर्क से कम का है। तो आपको मैंने ये बताया ये वरीयता है, आप इसको फिर से देख के अपना देख लेना। तो करीबन करीबन इस हिसाब से आप इन पदों को वरीयता में रख सकते हैं। तो अब बात करते हैं दोस्तों सीधे से कट ऑफ पे। तो कट ऑफ पे बात करने से पहले मैं आपसे पहले एक बात करता हूँ कि क्या होना है। देखो कि अभी जो ये एग्ज़ाम हुआ है इससे पहले क्या होना है, इससे पहले एलटी का रिजल्ट आना है, एलटी का रिजल्ट आ जाएगा, लेक्चरर का रिजल्ट आ जाएगा, फॉरेस्टर का रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है, इनका रिजल्ट आ जाना है। और इनमें आपके लिए जो सबसे जो फ़ायदेमंद है, जो सबसे हीरा है ना आपका, वो ये फॉरेस्टर है। फॉरेस्टर एलटी में मानता हूँ कि कुछ लोग होंगे, ज़्यादा लोग नहीं होंगे एलटी में जो आपके एग्ज़ाम को भी क्लियर कर पाएंगे, कुछ लोग ज़रूर होंगे। लेक्चरर है, लेक्चरर में भी कुछ लोग ज़रूर होंगे जिन्होंने आपका एग्ज़ाम भी क्लियर किया होगा और अपना भी करेंगे। लेकिन जो ये फॉरेस्टर है ना, इसमें समझ लो बहुत लोग होंगे। इसमें टोटल पोस्टें कितनी है वन दरोगा में, 316 पोस्टें हैं, 316 पोस्टें हैं, ठीक है। ये जो 316 लोग हैं ना, इनमें से सोच लो कम से कम 40 से 45% और हो सकता है 50% बच्चे तक भी हों जो वन दरोगा में तो अभी निकलेंगे निकलेंगे, और आपका जो कनिष्ठ सहायक का एग्ज़ाम है वो भी निकालेंगे। तो सोच लो ये आपके हीरो हैं, इन्होंने ही आपकी जान बचानी है। क्योंकि अगर ये समझ लो 40-45% भी होते हैं ना, तो 100 बच्चे, 316 पोस्टें इनकी हैं, तो अगर ये कम से कम 100 से 150 भी अगर ये हो जाते हैं ना, तो ये अगर निकल जाते हैं तो यहाँ पे और मेरिट गिर जाएगी, तो आपकी जो मेरिट जो फाइनल जानी है वो बहुत गिरेगी। और ये तो जाएंगे जाएंगे, जो एलटी में कुछ होंगे और जो लेक्चरर में होंगे, मैं इनका नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि ये तीन बड़े एग्जाम हैं जो इनसे बड़े हैं, जिनमें इससे ज़्यादा ही ग्रेड पे है, ठीक है दोस्तों। तो ये लोग तो सीधे सीधे निकल लेंगे। और अगर एक अनुमान लगाया जाए कि कम से कम अगर 150 या उससे ज़्यादा लोग भी इन तीनों एग्ज़ामों में और कुछ एग्ज़ाम के रिज़ल्ट और आने हैं तब तक अगर निकल जाते हैं दोस्तों, तो ये समझ लो कि आपके मेरिट कहाँ जाएगी, मेरिट बहुत गिरेगी इससे। तो अभी हम बात करते हैं दोस्तों सीधे से फाइनल सिलेक्शन की, कितने में फाइनल सिलेक्शन होगा। केवल अभी टाइपिंग की बात नहीं है, टाइपिंग में तो बहुत पीछे तक बुलाएगा, उसकी भी बात करेंगे, लेकिन अभी जो लास्ट में आपका फाइनल सिलेक्शन होगा वो कितने में होगा। तो देखो अगर आप जनरल कोटे से आते हैं ना, तो जनरल में अगर मैं बात करूं तो अगर आपके 64 से 64 से 66 के बीच में आपके अगर आ रहे हैं ना, तो आपके हाई चांस नहीं, समझ लो आपका बिल्कुल हो जाएगा, आपका 100% है, आपका हो जाएगा। और जनरल में अगर मैं बात करूं जनरल फीमेल की दोस्तों, ठीक है, जनरल फीमेल की बात करूं 60 से 64 के बीच में अगर आपके आ रहे हैं, 60 से 64 के बीच में बन रहे हैं, तो बहुत आपके हाई चांसेस हैं, आपका हो सकता है। अब मैं बात करूं EWS वर्ग की दोस्तों, EWS में EWS मेल की अगर मैं बात करूं ना, तो अगर आपके 60 से 63 के बीच में बन रहे हैं तो आपका सिलेक्शन होना 100% है। और इसमें भी अगर फीमेल की बात करूँ ना दोस्तों अगर मैं, तो अट्ठावन से अट्ठावन से बासठ के बीच में, अगर अट्ठावन से बासठ के बीच में आ रहे हैं तो बहुत ज़्यादा हाई चांसेस हैं सिलेक्शन के। अब बात करते हैं दोस्तों अगली कैटेगरी ओबीसी वर्ग की। अगर आप ओबीसी वर्ग से आते हैं और ओबीसी मेल की बात करूँ ना मैं, तो अगर आपके साठ से तिरसठ के बीच में बन रहे हैं इसमें भी आपके, तो आपके बिल्कुल हाई चांसेस हैं, सिलेक्शन पक्का है। और यहाँ पर ओबीसी फीमेल की बात करें दोस्तों तो करीबन वही अट्ठावन से बासठ। मैं ये आपको ऐसे नंबर बता रहा हूँ जो श्योर श्योर हैं, अगर इतने आपके मार्क्स बनेंगे तो बिल्कुल आपका सिलेक्शन पक्का है। तो अब यहाँ पे बात करें दोस्तों एसटी वर्ग की, एसटी में एसटी मेल वर्ग की, तो इसमें बात करें तो अगर आपके 55 से 58 के बीच में अगर आपके बन रहे हैं तो बिल्कुल हाई चांसेस हैं, सिलेक्शन हो जाएगा। और इसमें अगर फीमेल की बात करें एसटी में, तो अगर आपके बावन से 52 से 55 के बीच में अगर आप जा रहे हैं तो सिलेक्शन होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। अगर आप बात करें दोस्तों एससी वर्ग के जो हमारे साथी हैं उनकी बात करें एससी मेल में, ठीक है, तो एससी मेल में अगर आपके 52 से 55 तक अगर आप पहुंच रहे हैं तो बिल्कुल चांसेस हैं होने के। और अगर फीमेल की बात करें एससी फीमेल की, तो 50 से चौवन के बीच में, 50 से चौवन के बीच में अगर आपके बन रहे हैं तो आपके बहुत हाई चांसेस हैं दोस्तों। और अब यहाँ पे बात करें दोस्तों पीएच वर्ग के जो हमारे साथी हैं, ठीक है, जो पीएच वर्ग के हमारे साथी हैं उनकी बात करें तो 50 से अगर चौवन के बीच में भी वो लोग आ रहे हैं ना तो बहुत चांसेस हैं, अभी हो सकता है मेरिट और गिरेगी। और यहाँ पे जो एक्स सर्विसमैन हैं उनकी बात करें तो अगर वो भी 50 से 54 के बीच में आ रहे हैं तो उनके बहुत ज़्यादा हाई चांसेस हैं दोस्तों। तो ये है दोस्तों ये मेरिट जो लास्ट में फाइनल रहेगी। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें करीबन करीबन जो ये बुलाएगा, अब उस मेरिट की बात करते हैं कि ये टाइपिंग में कहाँ तक बुला सकता है। तो यहाँ पे अगर हम टाइपिंग में बात करें दोस्तों तो ये भी मैं आपको श्योर वाला बताऊंगा कि कितने में ये करीबन बुलाएगा। तो अगर मैं केवल दो का बताऊंगा, दो कैटेगरी का, सबसे ऊपर और सबसे नीचे, बाकी आप समझ जाना। तो अगर आप समझ लो जनरल कैटेगरी से आते हैं ना, तो और अगर आपके 56 प्लस हैं, 56 प्लस हैं, और अगर करीबन करीबन आप एक माइनस कर लूँ मैं, और अगर आप 55 तक भी आ रहे हैं ना, 55 प्लस अगर आप आ रहे हैं या 56 आप आ रहे हैं, तो ये समझ लो आप टाइपिंग की प्रैक्टिस बिल्कुल करो। हो सकता है कि एक दो मार्क्स पीछे चले जाए, लेकिन अभी जो है करीबन 55 56, अगर 56 प्लस आपके मार्क्स आ रहे हैं तो आप बिल्कुल टाइपिंग की प्रैक्टिस करो, क्योंकि देखो अगर नहीं भी हुआ इस बार कोई बात नहीं, क्योंकि अभी मैं आपको बताऊंगा आगे हो भी सकता है। अभी मैं आपको पूरी कहानी, अभी तो कहानी आगे बची है, पिक्चर अभी पूरी बची है, तो अभी आप ये समझ लो अगर आपका टाइपिंग में नाम आता है बिल्कुल टाइपिंग में जाना, क्योंकि सिलेक्शन हो जाएगा आगे को, ठीक है। तो अभी बात करेंगे तो अभी जनरल कैटेगरी में 55 56 में टाइपिंग में बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, टाइपिंग शुरू कर दो।
और दूसरा यहाँ पे हम एससी वर्ग के जो साथी हैं उनकी बात करें तो उनका तो समझ लो आप कि अगर 45 प्लस भी जो है ना, 45 प्लस भी जो आ रहे हैं वो भी टाइपिंग बिल्कुल करिए, क्योंकि टाइपिंग में नाम आ जाएगा, ठीक है। और बाकी के जो वर्ग हैं वो इस बीच में आप अपना खुद देख लो कि कितने नीचे आपकी टाइपिंग में जाने वाला है, तो आपको टाइपिंग करनी है। और टाइपिंग अब हम बात करेंगे आगे को कि कैसे इसमें क्या काया पलट होगी, जो कि आप लोगों का फिर भी नाम आ जाएगा। अब दोस्तों जो मेन गेम है इसमें क्या होना है, देखो इसका जो रिज़ल्ट है ना, जो क्लर्क का रिज़ल्ट होता है वो बड़ा टाइम लगाता है। ये क्या करता है, बहुत टाइम लगाता है, क्योंकि इसमें क्या होगा, पहले इसमें आएगा आपका एक रिज़ल्ट आएगा, फिर क्या होगा उस रिज़ल्ट के कम से कम दो महीने बाद, ठीक है, दो मंथ बाद उसमें क्या होगा, कम से कम एक या दो महीने बाद मिनिमम उसमें टाइपिंग के लिए बुलाएंगे। क्या होगी आपकी टाइपिंग होगी, फिर फिर टाइपिंग के लिए बुलाएंगे, उसमें भी टाइम लगाएंगे क्योंकि बच्चे बहुत हैं, कम से कम पाँच छः दिन तक तो मिनिमम वो टाइपिंग चलेगी। पाँच छः दिन हो सकता है दस दिन या जितने भी दिन वो लगाएं तो इतने दिन वो टाइपिंग चलेगी आपकी। उसके बाद क्या होगा, उसके भी फिर ये और रुलाते हैं और उसके बाद फिर एक महीना दो महीना हो सकता है, दो महीना तीन महीना या जब भी फिर उसका जो एक फ़ाइनल रिजल्ट जारी होगा, ठीक है। अभी तो पहले इसका ये समझ लो कि इसका रिज़ल्ट मैंने आपको बताया था, तो इसका रिज़ल्ट कम से कम अप्रैल मई तक आप अभी भी मान के चलो कि करीबन तब तक इसका रिज़ल्ट आ सकता है। और मैं आपको बीच में बताऊंगा, अभी और कंफर्म करके आपको जल्दी से बताऊंगा कि इसका रिज़ल्ट फाइनल कब तक आएगा। और ये आप सोच के चलो कि मार्च अप्रैल, ठीक है, मार्च अप्रैल तक करीबन करीबन अप्रैल तक मान के चलो इसका रिज़ल्ट आ जाएगा। उसके बाद फिर इसकी जो टाइपिंग है करीबन मई जून में जो भी इसकी टाइपिंग होगी, तो ये बहुत लेंदी प्रोसेस होता है। कहने की बात यह है कि रिज़ल्ट आने के बाद फिर टाइपिंग होती है और रिज़ल्ट फिर इसका फाइनल बनता है, उसमें टाइम लगता है। लेकिन एक चीज़ आपको बताऊँ, ये जो टाइम लग रहा है ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये पहला एग्ज़ाम होगा जिसमें जो अगर रिज़ल्ट में टाइम लगेगा तो उसमें आप लोगों को कैंडिडेट को फ़ायदा होगा। और वो कैसे होगा, क्योंकि जो सबसे बड़ा रिजल्ट आना है वो है वीडियो का रिजल्ट। अगर वीडियो का रिजल्ट इस बीच में आ जाता है, क्योंकि इन दोनों एग्ज़ामों के बीच में करीबन एक महीने का गैप इनके बीच में है, तो अगर रिज़ल्ट भी इनका एक महीने के बीच में अगर आ जाता है तो जो वीडियो वाली जो ज़्यादातर पोस्ट है ना, उसमें ज़्यादातर में टाइपिंग नहीं है, उसमें कुछ पोस्टों में टाइपिंग है, उस पर भी हम बात करेंगे बहुत जल्दी, उसका जो पूरी पोस्ट है उन पर। तो इसका अगर रिज़ल्ट जल्दी आ जाता है वीडियो का, कुछ लोग कह रहे थे कि इनका रिजल्ट साथ में आएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। लेकिन जो इकतीस अक्टूबर वाले एग्ज़ाम का जो टाइपिंग में मामला फंसेगा, जो देर लगेगी, उसके बीच में अगर वीडियो का एक रिज़ल्ट आ जाता है तो ये बहुत बड़ा यहाँ पर समझ लो चेंज हो जाएगा और समझ लो पूरा गेम ही यहाँ पे बदल जाएगा। क्योंकि फिर क्या होना है दोस्तों, फिर देख लो, क्योंकि वीडियो में क्या है, 890 पोस्टें हैं। कितनी पोस्टें हैं इसमें, 890 करीबन इसमें पोस्टें हैं। और इसमें ये आप मान के चलो कि कम से कम पैंसठ से सत्तर परसेंट, ठीक है, साठ या पैंसठ या सत्तर परसेंट बच्चे तो बिल्कुल होंगे जो बच्चे इसमें भी निकलेंगे वीडियो वाले में और आपके इकतीस अक्टूबर वाले में, और आप ही में से होंगे, और जो वीडियो देख रहे हो आप ही में से कोई भी होंगे, तो ठीक है, वही बच्चे इसमें भी निकलेंगे, इसमें भी निकलेंगे, और कई लोग जो इसके टॉपर होंगे उसके भी होंगे। तो ये अगर यहाँ पे हो जाता है तो वो लोग इसको ज्वाइन ही नहीं करेंगे, ठीक है, और सीधे से इसकी मेरिट वहीं पे गिर जाएगी। और अगर मान लो इन्होंने ज्वाइन कर लिया, क्योंकि हो सकता है कि मान लो किन्हीं कारणों से अगर ये वीडियो का रिजल्ट देर में आया, क्योंकि बच्चों को ऐसा है नौकरी चाहिए, सरकारी नौकरी कोई नहीं छोड़ता है, तो जब तक उसका रिजल्ट नहीं आएगा तो लोग यहाँ ज्वाइन कर लेंगे इकतीस अक्टूबर वाले में। उसके बाद जब ज्वाइनिंग तो हो जाएगी, लेकिन उसके बाद बहुत जल्दी, क्योंकि रिजल्ट तो वीडियो का आना ही है, तो बहुत जल्दी पहली या दूसरी लिस्ट में ही दोस्तों ये समझ लो कि कम से कम तीन सौ लोग, ठीक है, तीन सौ से चार सौ लोग ऐसा भी हो सकता है कि भाग जाएंगे, ठीक है, यहाँ से छोड़ के भाग जाएंगे, क्योंकि इतने बच्चे कम से कम होंगे जो वीडियो में भी निकले होंगे और यहाँ भी निकले होंगे। तो ये कम से कम जो तीन चार सौ बच्चे होंगे ना, ये निकल जाएंगे वीडियो में, क्योंकि वहाँ ज़्यादातर जो पोस्टें हैं वो इससे ऊपर की ही हैं, और उसमें अगर वीडियो, वीपीडी और समाज कल्याण भी देखें तो वो भी चौबीस सौ की पोस्टें हैं, तो वो लोग यहाँ निकल जाएंगे, तो यहाँ हो जाएगा बिल्कुल सीटें खाली। तो इतनी सीटें खाली होंगी, अगर पहले रिजल्ट आ जाता है तो वैसे ही मेरिट बहुत गिरेगी, और अगर पहले रिजल्ट नहीं भी आता है किन्हीं कारणों से, उसके बाद दोस्तों और अगर क्लर्क की ज्वाइनिंग हो जाती है तो उसके बाद भी लिस्टें आती रहेंगी, चाहे पहली आए, दूसरी आए, तीसरी आए, तो ऐसा लिस्टें आती रहेंगी। और एक टाइम ऐसा आएगा, हो सकता है 55 नंबर तक भी, ठीक है, 55 नंबर तक भी जो आपके जनरल में आप लोग हो ना, तो उनका भी सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि इसमें बहुत सीटें खाली होंगी। तो दोस्तों इन सभी बातों का निचोड़ ये है कि आपको घबराना नहीं है, हिम्मत बनाए रखनी है। और अगर अभी आपके कम नंबर भी बन रहे हैं ना, तो हो सकता है आज नहीं तो एक साल बाद या छः महीने बाद जो नई लिस्ट आएगी, और अगर भगवान ने चाहा और रिजल्ट दोनों का साथ आ गया तो अभी ही, तो ये है कि ज्वाइनिंग आपकी हो जाएगी। बहुत कम नंबर भी बन रहे हैं तो उसमें भी सिलेक्शन होगा, ठीक है। तो अगर किसी के मान लो अट्ठावन भी आ रहे हैं, छप्पन भी आ रहे हैं ना, तो अभी बिल्कुल घबराओ मत, उम्मीद बना के रखो, क्योंकि इतनी सीटें खाली होंगी ना, इतनी सीटें इसमें, क्योंकि बहुत सारे रिजल्ट आ रहे हैं और बहुत सीटें खाली होंगी, तो इसमें चांस बनेगा। लेकिन अभी जो श्योर जो सीटें जाएंगी वो मैंने आपको बता दिया, वो मैंने आपको मेरिट अभी बता दी है। जो श्योर श्योर सिलेक्शन होगा वो उतने नंबर पे पक्का होना है, उसमें हो सकता है कि कोई एक मार्क्स पीछे हो जाए। तो अब हम सीधे से बात कर लेते हैं दोस्तों, जो नॉन टाइपिंग वाली पोस्टें हैं उनमें आपका सिलेक्शन कैसे होगा, और ये भी मैं आपको श्योर श्योर बताऊंगा। तो इसमें क्या है कि अगर आप जनरल कोटे से हैं और आपके 69 आ रहे हैं या 69 प्लस आ रहे हैं, हो सकता है कि एक मार्क्स पीछे जा सकता है, 68 भी हो सकता है, लेकिन अगर 69 आ रहे हैं तो फाइनल है कि जो नॉन टाइपिंग की है उनमें भी आपका नाम आएगा। जब लिस्ट आएगी आप देख लेना, नाम लिखा होगा। और अगर आप ई डब्ल्यू एस वर्ग से हैं दोस्तों, ठीक है, तो 66 प्लस अगर आप आ रहे हैं ना, तो आपका सिलेक्शन उसमें भी होगा नॉन टाइपिंग में। अगर आप ओ बी सी वर्ग से हैं, ओ बी सी वर्ग से आप आते हैं और आपके 66 प्लस इसमें भी आपके आ रहे हैं ना, तो आपका सिलेक्शन होगा, आपका नाम आया होगा दोनों जगह। अगर आप एस टी वर्ग से आते हैं दोस्तों, एस टी वर्ग से तो आपके अगर चौंसठ नंबर बन रहे हैं तो आपका नाम देखना नॉन टाइपिंग पोस्ट में भी होगा। और अगर आप एससी वर्ग से हैं दोस्तों और आपके 62 प्लस आ रहे हैं, ठीक है, 62 प्लस या 62 आ रहे हैं, तो आपका जो नॉन टाइपिंग पोस्टों की जो लिस्ट आएगी उसमें आपका नाम ज़रूर होगा, ठीक है। और टाइपिंग टेस्ट पे मैं वीडियो बना चुका हूँ पहले दोस्तों, अगर कोई कन्फ्यूजन हो तो बताइएगा, मैं उस पर वीडियो फिर से बनाऊँगा। और जो भी पहली बार चैनल पे होंगे चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और जिन भी साथियों का पीसीएस का एग्ज़ाम है या भविष्य में देने वाले हैं उस पर एक लिंक आ रहा है वीडियो का, वो आप वीडियो ज़रूर देखना, बहुत फ़ायदा होगा। और बाकी यार हिम्मत बना के रखो, सिलेक्शन अब ज़्यादा दूर नहीं है, आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। खुश रहो, मस्त रहो और हौसले बुलंद रखो, ठीक है, सिलेक्शन ज़रूर होगा। सभी को मेरी शुभकामनाएँ हैं। धन्यवाद दोस्तों।